हमारा टॉपिक है section 12 of Specific Relief Act, और सेक्शन 12 कह रहा है specific performance of part of contract. ठीक है, पार्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहा है, और पार्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जो है मतलब ये प्री में आपसे कई बार पूछ रहे थे, बड़ा फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछते हैं कि specific performance part of contract कौन से सेक्शन में है। तो आपको याद हो कि ये सेक्शन, आपको पता हो कि सेक्शन 12 जो है वो पार्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहा है। ठीक है, सेक्शन 12 जो डील कर रहा है ये part of specific performance of contract की बात कर रहा है, और ये प्री में जनरली यही पूछा जाता है। ठीक है, सेक्शन को पढ़ लेते हैं। सेक्शन 12 क्या कह रहा है, पहले तो कह रहा है specific performance of part of contract except as otherwise hereinafter provided in this section the court shall not direct the specific performance of a part of contract. ठीक है, सेक्शन 12 क्या कह रहा है, except as otherwise hereinafter provided in this section the court shall not direct the specific performance of a part of contract. तो मतलब ये है कि पहले जो है वो पहला क्लॉज जो है सेक्शन 12 का, क्लॉज 1 जो है, जनरल रूल क्या है, रूल क्या है पार्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, specific performance of part of contract. ठीक है, इसको ऐसे लिख लो, general rule is specific performance, इसको ठीक से लिखते हैं, पूरे लिखते हैं। General rule is that specific performance of part of contract is not possible. ठीक है, specific uh, except as otherwise hereinafter provided in this section the court shall not direct the specific performance of part of contract. ठीक है, पहला क्लॉज तो क्लॉज 1 तो कह रहा है कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस नहीं होगी, क्लॉज 1 कह रहा है। ठीक है, और इसकी एक्सेप्शंस हैं।
clause 2, clause 3 and clause 4। ठीक है, तो ये तीन इसकी एक्सेप्शंस हैं, clause 2, clause 3 and clause 4 इसकी एक्सेप्शंस हैं। कैसे हम पढ़ते हैं? Where a party to a contract is unable to perform the whole of the part of it. ठीक है, कोई एक पार्टी है जो कॉन्ट्रैक्ट को अनेबल है to perform the whole of his part of it, but the part which must be left unperformed by a only a small proportion to the whole in value and admits compensation in money. मतलब यहाँ पे दो चीज़ें हमने, अ, इंपॉर्टेंट है कि जो लेफ्ट अनपरफॉर्म्ड है वो एक स्मॉल पोर्शन है, ठीक है, होल इन वैल्यू उसका एक स्मॉल पोर्शन है, और दूसरी कंडीशन क्या है, and admits the compensation in money, और वो उसके लिए कंपनसेशन देने के लिए भी तैयार है। ठीक है, तो हमें क्या बन के आ रहा है यहाँ पे, पहली बात तो कह रहा है कि जो लेफ्ट अनपरफॉर्म जो है वो स्मॉल पोर्शन है और जो एडमिट कर रहा है कंपनसेशन देने के लिए मनी में। द कोर्ट में at the suit of either party, अब यहाँ पे वर्ड यूज़ किए ईदर पार्टी, ईदर पार्टी किसी भी पार्टी के कहने पे, direct the specific performance of such so much of the contract as can be performed and award compensation money for the defici-, uh, deficiency. ठीक है, तो इसको समझ, समझते हैं हम कि यहाँ पे पहले तो है ईदर पार्टी आ जाएगी, कोई भी पार्टी आ सकती है, दो पार्टियाँ होंगी। ठीक है, दो पार्टियाँ देख लो, मिस्टर ए और मिस्टर बी का कॉन्टैक्ट हुआ था, अब चाहे ए आ जाए चाहे बी आ जाए। सपोज ये कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, ये पूरा एक कॉन्ट्रैक्ट किया था कि ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट होगा, ये तो पार्टी करने के लिए तैयार है, इतना तो परफॉर्म करने के लिए तैयार है, इतना परफॉर्म कर, कर नहीं पा रही है। ठीक है, मतलब क्या है, क्लॉज 2 ही समझ रहे हैं, only small portion is unperformable, पहली कंडीशन तो ये कि स्मॉल पोर्शन, अब ये क्या है, बड़ा हिस्सा जो है वो परफॉर्म कर सकता है, मतलब सोचो ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट है, इसमें से बड़ा हिस्सा तो वो परफॉर्म कर सकती है, पार्टी करने को तैयार है, और छोटा हिस्सा जो है वो परफॉर्म नहीं कर सकते। और दूसरा है एंड, ठीक है, and admit compensation in money. तो क्या है, ए और बी के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ था और वो कॉन्ट्रैक्ट इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट था, पर उसमें से जो पार्टी है, कोई एक पार्टी इतना कॉन्ट्रैक्ट तो करने को तैयार है, इतना तो कर सकती, इतना नहीं कर पा रही, कोई भी रीज़न हो सकता है। सौ बोरे लेने थे अनाज के, वीट के, सौ में से वो कहते हैं पचानवे तो मैं नाइन्टी फाइव तो मैं दे दूंगा, पाँच नहीं मैं दे पा रहा, कुछ भी रीज़न हो सकता है, फसल कम हुई है इसलिए मैं पाँच नहीं दे पा रहा, मेरे पास नहीं आई है, कुछ भी रीज़न है, वो पाँच नहीं कर पा रहा, वो कह रहा है नाइन्टी फाइव मेरे से ले लो और पाँच के लिए मैं जो नुकसान हुआ वो मैं कंपनसेशन पैसे में देने को तैयार हूँ। मैं जो आपका नुकसान हुआ, जो मैंने आपको सौ बोरे देने थे, मैं नाइन्टी फाइव दे रहा हूँ, पाँच मैं दे नहीं पा रहा, तो जो पाँच का जो नुकसान हुआ आपको वो मैं पैसे में देने को तैयार हूँ। ठीक है, पहली कंडीशन तो क्लॉज ए है। ठीक है, क्लॉज वन तो कह रहा है कि specific performance of part of contract possible नहीं है, नहीं होगा। ठीक है, पर क्लॉ ये इसके एक्सेप्शन है, क्लॉज टू, क्लॉज थ्री और क्लॉज फोर इसके एक्सेप्शन है। और क्लॉज टू कह रहा है ईदर पार्टी, यहाँ पे ईदर पार्टी आ गया वर्ड, ठीक है, where a party to contract is unable to perform, ठीक है, कोई पार्टी अनेबल है परफॉर्म करने के लिए, होल ऑफ इस पार्ट, पूरा पार्ट कर नहीं कर पा रही है। ठीक है, पूरा पार्ट मतलब सौ बोरे, सौ बोरे जो थे सैक थे वीट के, सौ के सौ नहीं कर पा रही, हंड्रेड के हंड्रेड नहीं कर पा रही, but the part which must be left unperformed, और जो पार्ट जो अनपरफॉर्म्ड है ओनली ए स्मॉल पोर्शन, ठीक है, एक छोटा सा पोर्शन है, to the whole of the value, जो पूरी है उसका स्मॉल पोर्शन है। ठीक है, हंड्रेड बैग्स थे सैक के, बैग्स थे वीट के, उसमें से नाइन्टी फाइव कहते कर देंगे, नाइन्टी फाइव नाइन्टी एट कर देंगे, पाँच या दो नहीं कर पाएंगे हम। ठीक है, स्मॉल पोर्शन है। एंड, और साथ में यहाँ पे वर्ड है एंड, ठीक है, एंड वर्ड है, and admit of compensation money, अब जो दो बोरे या पांच बोरे नहीं दे सकते उसके लिए वो कह रहे हैं हम कंपनसेशन देने के लिए तैयार हैं। द कोर्ट में, अब कोर्ट क्या करेगी, at the suit of either party, किसी भी पार्टी के, ईदर पार्टी मतलब कोई भी, चाहे ए या बी, किसी भी पार्टी के कहने पे, direct the specific performance of so much of contract, ठीक है, डायरेक्ट करेगी specific performance of so much of contract as can be performed, जो परफॉर्म किया जा सकता है, and award compensation money for the deficiency. Court करेगी कि ठीक है तुम बाकी का परफॉर्म करो और जो बाकी ये डेफिशिएंसी जो है वो बाकी तुम पैसे में कर दो। ठीक है, जो पांच बोरे तुम नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, फाइव बैग्स जो आप नहीं दे पा रहे हो उसके लिए आप कंपनसेशन पे कर दो। ठीक है, पहले तो ये सिंपल है, पहली बात तो यहाँ तक सिंपल सी बात कर रहे हैं क्लॉज टू में कि इधर पार्टी अगर कोई जो कॉन्ट्रैक्ट था पूरा नहीं हो रहा, सारा ज़्यादा पोर्शन हो सकता है, छोटा पोर्शन नहीं हो सकता, ठीक है, और दूसरा जो नहीं कर सकते उसके लिए कंपनसेशन देने के लिए तैयार है, तो कोई भी पार्टी केस कर देगी, इधर पार्टी चाहे ए केस कर देगा चाहे बी कर देगा, ठीक है। और कोर्ट क्या कर देगी, कोर्ट कह देगी ठीक है जितना परफॉर्म कर सकते हो उतना परफॉर्म कर दो, और जो नहीं कर सकते उसके लिए कंपनसेशन पे कर दो, ठीक है। ये तो हो गया सिंपल क्लॉज टू। अब क्लॉज थ्री पढ़ते हैं। क्लॉज थ्री क्या कह रहा है, इसको पहले पूरा पढ़ लेते हैं एक बार। Where a party to a contract is unable to perform the whole of his part of it and the part which must be left unperformed either, अब इधर में से ए और बी दो अलग अलग कंडीशन है, either forms a considerable part of the whole, though admitting compensation money, ठीक है, बड़ा पार्ट है और एडमिट कर रहा है कंपनसेशन देने के लिए, और does not admit of compensation money, या फिर कंपनसेशन मनी देने के लिए तैयार नहीं है, इसका मतलब जो पोर्शन है वो छोटा है, ठीक है, does not admit compensation money. दूसरी आ गई, he is not entitled to obtain a decree for specific performance but the court may at the suit of the other party direct the party in default to perform specifically so much of his part of the contract as he can perform if the other party in case falling under clause A pays or has paid the agreed consideration for the whole of the contract reduced by the consideration for the part which must be left unperformed, and in case falling under clause B pays or has paid the consideration for the whole of the contract without any abatement, and in either case relinquishes all claims to the perform, performance of the remaining part of the contract and all right to compensation either for the deficiency or for the loss or damage sustained by him through the default of the defendant. ठीक है, इसको समझते हैं, थोड़ा सा टेक्निकल है, ध्यान से समझो। अभी यहाँ पे है ओनली द ओनली पार्टी, पहले तो करेंगे द ओनली पार्टी, ठीक है, कौन सी पार्टी है वो समझते हैं। अब यहाँ पे फर्दर क्लॉज ए के फर्दर क्लॉज हैं, दो क्लॉज हैं। क्लॉज ए समझो, अब क्लॉज ए में है छोटा पार्ट कर सकते हैं, बड़ा पार्ट नहीं कर सकते, और बी में है ठीक है, where a party to a contract is unable to perform the whole of his party part, ठीक है, पूरा पार्ट नहीं कर सकते, and the part which must be left, left unperformed either forms a considerable part of the whole though admitting compensation money, ठीक है। यहाँ पे क्या कंसिडरेबल पार्ट है, मतलब जो पार्टी ए क्लॉज में है छोटा पार्ट कर सकते हैं पर बड़ा पार्ट नहीं कर सकते, पर साथ में यहाँ पे पर पार्टी जो है Plus ready to pay compensation in money for the rest of contract which is unperformed. ठीक है, मतलब क्या है, अ, इतना तो कहते हैं मैं कर दूंगा, इतना कॉन्ट्रैक्ट तो मैं कर देंगे, छोटा पार्ट तो कर देंगे, बड़ा पार्ट नहीं कर पाएंगे, पर जो बड़ा पार्ट नहीं कर पा रहे उसके लिए कंपनसेशन देने के लिए तैयार है। ठीक है, और दूसरी कंडीशन है, ये देखा जाए तो तीन कंडीशंस आ गई हैं, तीन सिचुएशंस हैं। और ये जो कंडीशन है इसमें सेकंड कंडीशन यहाँ पे जो है इसमें कह रहे हैं कि बड़ा पार्ट तो कर देंगे, छोटा पार्ट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, but not ready to pay the compensation for the rest of the part. ठीक है, जो बच गया उसके लिए वो कह रहे हैं कि ये इतना तो मैं परफॉर्म कर दूंगा, पर ये मैं नहीं कर सकता परफॉर्म, पर मैं इसके लिए कंपनसेशन भी नहीं दूंगा। ठीक है, अब ये देखा जाए तो तीन सिचुएशन है। ये सिचुएशन यहाँ तक तो सेम है, पर यहाँ पे क्या है, इससे अलग है। इससे अलग क्यों है? क्योंकि यहाँ पे क्या है, कंपनसेशन देने को तैयार है। पोर्शन जो है वो बड़ा है, पोर्शन तो बड़ा है, पर साथ में कंपनसेशन देने को भी तैयार है। अगर तो कंपनसेशन देने के लिए तैयार है और पोर्शन जो है छोटा पोर्शन है जो नहीं कर सकते, फिर तो यहाँ पे कंडीशन में आ गया, फिर तो इधर पार्टी कोई भी पार्टी केस करके परफॉर्म करवा सकती है, उसके लिए कंपनसेशन ले सकती है। यहाँ पे दूसरी सिचुएशन है जहाँ पे पार्ट छोटा परफॉर्म कर सकते हैं, सौ बोरे का हुआ था, वो कहता मैं सिर्फ पाँच बोरी दे सकता हूँ और नाइन्टी फाइव नहीं दे सकता, नाइन्टी फाइव का जो तुम्हें नुकसान हो रहा है वो मुझसे ले लो और पाँच बोरे मैं दे सकता हूँ। ठीक है, और कंपनसेशन देने के लिए तैयार है। तीसरा कह रहा है कि नाइन्टी फाइव बोरे तो मैं दे सकता हूँ, पाँच नहीं दे सकता, पर जो मैं नहीं दे सकता उसके लिए मैं कंपनसेशन नहीं मैं दूंगा। ठीक है, तीनों सिचुएशन अलग अलग हो गई हैं। अब इस कॉन्टेक्स्ट में समझते हैं, पढ़ते हैं इसको। ठीक है, does not admit for compensation in money, मतलब पार्ट जो है बड़ा पार्ट जो है कर सकता है, छोटा पार्ट नहीं कर सकता, पर कंपनसेशन देने को तैयार नहीं है। यहाँ पे पार्ट जो considerable part of the whole, बड़ा पार्ट कर सकता है पर और एडमिट भी तैयार, पार्ट जो है बड़ा पार्ट नहीं कर सकता। ठीक है, लेफ्ट अनपरफॉर्म्ड ठीक है, and the part which must left unperformed forms a considerable part, ठीक है, जो पार्ट जो बड़ा है उसको कंसिडरेबल पार्ट है होल में और उसको पर एडमिट कंपनसेशन करने के लिए तैयार है, ठीक है। मतलब पार्ट जो है छोटा पार्ट कर सकता है, बड़ा पार्ट जो नहीं कर सकता वो कंसिडरेबल पार्ट है पर कंपनसेशन देने को तैयार है। यहाँ पे पार्ट जो है बड़ा कर सकता है, छोटा पार्ट जो है वो नहीं कर सकता पर कंपनसेशन देने को तैयार नहीं है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, where a party to contract is unable to perform the whole of his part of it and the part which must be left unperformed either forms a considerable part of the whole though admitting of compensation money और does not admit compensation money, he is not entitled to obtain a decree for specific performance, ठीक है। But the court may at the suit of the other party direct the party in default, ठीक है, जो पार्टी डिफॉल्ट कर रही है उसको डायरेक्ट कर सकती है। यहाँ पे क्या है, दोनों पार्टी नहीं कर सकती, सिर्फ जो पार्टी डिफॉल्ट नहीं कर रही उसी वो ही कर सकती है। किसके अगेंस्ट कर सकती है, जो पार्टी डिफॉल्ट में उसके अगेंस्ट ही कर सकती है। So much of his part of the contract as he can perform, ठीक है, जितना पार्ट परफॉर्म कर सकते हो उतना ही करवाएँगे, ठीक है। यहाँ पे अब जो था पार्ट था ए और बी की बात कर रहे हैं, यहाँ पे ए और बी का था, यहाँ पे बी डिफॉल्ट कर गई, बी कहती है इतना काम मैं नहीं कर सकती इतना कर सकता हूँ, साथ में मैं कंपनसेशन देने को तैयार हूँ। या फिर बी कहता है मैं इतना तो कर दूंगा, इतना पार्ट मैं नहीं कर सकता पर मैं कंपनसेशन ही दूंगा। तो यहाँ पे डिफॉल्ट क्या है, बी का है, दोनों केस में बी का डिफॉल्ट है। यहाँ पे ए केस कर सकता है बी पे, बी ए पे नहीं कर सकता, ए बी पे केस कर सकता है, बी ए नहीं कर सकता कि मैं पूरा तो नहीं कर सकता, थोड़ा कर सकता हूँ, बाकी मेरे से कंपनसेशन लेके आप इसको स्पेसिफिकली पार्ट में परफॉर्म कराओ। या फिर बड़ा पार्ट मैं कर दूंगा, छोटा मैं नहीं कर सकता पर मैं कंपनसेशन दूंगा, आप इसको करवाओ, ये बी नहीं करवा सकता कह के, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करें, in case falling under clause A, ठीक है, यहाँ पे ये पढ़ते हैं, he is not entitled to obtain a decree for specific performance but the court may at the suit of the other party direct the party in default, ठीक है, जो डिफॉल्ट पार्टी है उसको कह सकती है to perform specifically so much of his part of the contract as he can perform if the other party, first पहला in case falling under clause A, ठीक है, क्लॉज ए में कह रहे हैं, क्लॉज ए जहाँ पे आ, बड़ा पार्ट आ, नहीं कर सकते, छोटा पार्ट कर सकते हैं। अब क्लॉज ए में कह रहे हैं pays or paid the agreed consideration for the whole of the contract reduced by the consideration for the part which must be left unperformed and in case falling under clause B pays or has paid the consideration for the whole of the contract without any abatement. अब यहाँ पे दो कंडीशंस और लगा दी हैं कि यहाँ पे अब क्या है, ए पहले तो सिर्फ ए ही करवा, करवा सकता है बी से, ठीक है, ए कह सकता है कि तुम करवाओ इसको परफॉर्म करवाओ, बी नहीं कह सकता क्योंकि बी डिफॉल्ट पे है, डिफॉल्ट पार्टी नहीं कह सकती, ए करवा सकता है। पर ए के लिए कंडीशन क्या डाल दी है कि अगर वो तैयार है कि इतना पार्ट कर दो, इतना पार्ट के बदले वो कंपनसेशन लेने के लिए तैयार है, ठीक है, और या फिर इतने बड़े पार्ट जो है वो कर सकता है और इतना पार्ट नहीं कंपनसेशन देने तैयार है, तो यहाँ पे उसने ये जो अपना था पैसा दे दिया उसने, जितने पार्ट का पैसा था वो बिना किसी देरी के विदाउट एनी अबेटमेंट वो उतना दे चुका है पैसा।
फिर कोर्ट जो है ऑर्डर कर सकती है कि तुम उसको पार्ट परफॉर्मेंस कंप्लीट करो, ठीक है। In case falling under clause A pay or has paid to agreed consideration for the whole of the contract reduced by the consideration for the part which must be left unperformed, and in case falling under clause B pays or has paid the consideration for the whole of the contract without any abatement, ठीक है। और दूसरा, in either case relinquish all claims to perform performance of the remaining part of the contract and all right to compensation either for the deficiency or for the loss or damage sustained by him through the default of the department, ठीक है। और इधर केस में अगर रिलिंक्विश कर देता है तो, मतलब यहाँ पे एंड भी है, ठीक है। क्लियर है आपको यहाँ तक? मतलब ये है, आ, इसको समझने के लिए हो सकता है थोड़ा सा समझ ना आ रहा हो, थोड़ा सा टेक्निकल है, तो इस वीडियो को ना, आ, इसको सेक्शन क्लॉज टू को, वन तो क्लियर है, टू भी क्लियर हो जाएगा, थ्री क्लॉज टफ है, फोर भी ईजी है, थ्री थोड़ा सा टफ है। तो इस वीडियो को दो तीन पहले इसको bare act को तीन चार बार पढ़ना, फिर वीडियो को तीन चार बार देख लेना, एक दो बार देख लेना, क्लियर हो जाएगा। फिर भी अगर नहीं होता तो फिर मैं समझा दूंगा, पर क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक है। थोड़ा सा टेक्निकल है थर्ड क्लॉज, उसको एक दो बार आपको दो तीन बार bare act को पढ़ो, फिर लेक्चर को एक दो बार रिपीट करके देख लो, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ सिंपल है, when a part of contract which taken by itself can ought to be specifically performed stands on a separate and independent footing from another part of the same contract which cannot or ought not to be specifically performed, the court may direct specific performance of the former part, ठीक है। तो ये सिवरेबिलिटी की बात कर रहा है। अगर दो कॉन्ट्रैक्ट है जिनको अलग अलग किया जा सकता है, ठीक है, उनको सिवर सिविर अलग अलग किया जा सकता है। एक पार्ट तो कहता मैं कर सकता हूँ और एक पार्ट को मैं नहीं कर सकता, ठीक है। और ये सिविरेबल है, अलग हो सकते हैं दोनों, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट हुआ था मैं सौ बोरे वीट के दूंगा और पचास बोरे राइस के दूंगा, और कह रहा है राइस के मैं नहीं दे सकता, दोनों अलग अलग हैं, दोनों कॉन्ट्रैक्ट अलग अलग, दोनों को अलग अलग किया जा सकता है, ठीक है, सिवरेबल है। तो ये कह रहे इतना मैं मैं वीट तो दे दूंगा पर राइस नहीं मैं दूंगा, राइस हुए नहीं है यहाँ पे, सल फसल नहीं हुई राइस की, वीट मैं दे दूंगा, दोनों अलग अलग हैं, या वाइस वर्सा है, दोनों सिवरेबल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, ठीक है, अलग अलग हो सकते हैं। अगर तो अलग अलग हो सकते हैं, when a part of contract which taken by itself can and ought to be specifically performed stands on a separate and independent footing from another part of the same contract which cannot or ought not to be specifically performed, the court may direct specific performance of the former part, ठीक है। जिस पार्ट को किया जा सकता है उसके लिए स्पेसिफिक परफॉर्मेंस कह देगी, और जो नहीं किया जा सकता उसके लिए मना कर देगी। अगर दोनों को अलग किया जा सकता है, जो नहीं हो सकता उसको अलग किया जा सकता है, जो होने वाला उसके साथ अलग किया जा सकता है, ठीक है। दोनों अलग अलग हैं, वीट का भी किया और राइस का भी कर दिया, वीट कहता मैं दे दूंगा, राइस मैं नहीं दे सकता, और दोनों अलग अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो दोनों को क्या है वो जो पार्ट परफॉर्म कर सकता है उसको कह देंगे कर ले, जो नहीं कर सकता उसके लिए रिफ्यूज़ कर दिया जाएगा। यहाँ पे पार्ट परफॉर्मेंस हो सकती है। एक्सप्लेनेशन है, for the purpose of this section a party to contract shall be deemed to unable to perform the whole of his part of it if a portion of the subject matter existing at the date of the contract has ceased to exist at the time of its performance. ठीक है, एक्सप्लेनेशन है कि वो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, जब वो परफॉर्मेंस का टाइम है तो वो पार्ट एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, तब नहीं कर पा रहा वो। ठीक है, तो सेक्शन 12 क्या कह रहा है, specific performance of a part of contract. तो पहले तो आपने ये याद करना है, सेक्शन 12 जो है वो पार्ट परफॉर्मेंस की बात कर रहा है, पार्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस की बात कर रहा है। तो ये प्री में अगर पूछेंगे तो आपको बताओ सेक्शन 12 आपने ये बताना है। ठीक है, जनरल रूल तो ये है कि इस पार्ट में परफॉर्मेंस नहीं हो सकती, उसकी तीन एक्सेप्शन है। इन कंडीशंस में स्पेसिफिक परफॉर्मेंस हो सकती है। ठीक है, पहली कंडीशन क्या है कि पार्ट बड़ा कर सकता है, छोटा पार्ट नहीं कर सकते, पर वो साथ में एडमिट करा है कंपनसेशन, तो कोर्ट कर देगी किसी भी पार्टी के कहने पे कॉन्ट्रैक्ट को स्पेसिफिक परफॉर्मेंस कर देगी, चाहे तो ए कह दे तो ए के कहने पे कर देगी, बी के कह तो बी के कहने पे कर देगी। दूसरा क्लॉज है, क्लॉज 3 कह रहा है कि एक तो है कि पार्ट जो है कंसिडरेबल थोड़ा पार्ट कर सकता है, बड़ा पार्ट नहीं कर सकता, पर जो नहीं कर सकता उसके लिए कंपनसेशन देने के लिए तैयार है। ठीक है, तो जो डिफ़ॉल्ट पार्टी है उसके अगेंस्ट स्पेसिफिक परफॉर्मेंस कराई जा सकती है। दूसरा है पार्ट बड़ा है और छोटा पार्ट नहीं कर सकते पर कंपनसेशन देने के तैयार नहीं है, उसमें भी हो सकता है। या फिर सेवरेबिलिटी है, ठीक है, दोनों अलग अलग किए जा सकते हैं, उनको अलग अलग किया जा सकता है, जो अनपरफॉर्मेबल कॉन्ट्रैक्ट है उसको अलग किया जा सकता है परफॉर्मेबल से, तो कोर्ट कहता है कि ये मत करो ये कर दो, इसके पार्ट परफॉर्मेंस करवाई जा सकती है। ठीक है, क्लियर है आपको यहाँ तक?